सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का poshan tracker ऐप की एक नई वीडियो में। बहनों, आज हम जिस विषय पे चर्चा करने वाले हैं वो विषय बहुत ही गंभीर है। आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को ध्यान से सुनना है और समझना है कि मैं क्या आप लोगों से कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। देखिए, मैं आप लोगों को कोई भी चीज़ों के बारे में उकसा नहीं रहा हूँ। पहले ही मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं आप लोगों को सच्चाई से रूबरू करवाना चाहता हूँ। जो आंगनबाड़ी सेविका poshan tracker ऐप पे काम करती हैं उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि जिस प्रकार से आप लोगों को ये जो अपडेट दिए जा रहे हैं आप लोगों को काम करने के लिए, तो क्या आप लोगों को लगता है कि इतने सारे अपडेट आने के बाद ये जो मोबाइल वेरिफिकेशन और ekyc का जो अपडेट दिन पर दिन बढ़ाया जा रहा है, क्या आप लोग सक्षम हैं इस काम को करने के लिए? तो आपका जवाब आएगा नहीं, क्योंकि आप लोगों को इतने सारे काम दिए गए हैं जिसके बावजूद भी आप लोग poshan tracker ऐप पे काम कर रही हैं, तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी बात है। लेकिन जिस प्रकार से आप लोगों को अपडेट दिए जा रहे हैं, आगे चल के ऐसा लगता है कि आप लोगों का जो काम है वो और भी बढ़ने वाला है, जिसको लेकर आप लोग अगर सचेत नहीं रहिएगा तो आप लोगों का जो काम है वो और दिन पर दिन बढ़ते जाएगा और आप लोग अकेले कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। देखिए, आपको मैं सच्चाई बताता हूँ कि जो आंगनबाड़ी सेविका आंगनबाड़ी में ज्वाइनिंग की हैं वो अकेले खुद poshan tracker ऐप हुआ या आंगनबाड़ी केंद्र हुआ या आंगनबाड़ी से रिलेटेड जो भी काम है अकेले खुद वो नहीं कर पाती हैं। वजह यह है कि इतने सारे काम आप लोगों को दिए जाते हैं कि आप लोगों को काम करते करते सुबह से शाम हो जाता है, लेकिन काम ख़त्म होने का नाम नहीं लेता है, ठीक है। और इतना कम मानदेय में आप लोगों से ये सारे काम करवाए जा रहे हैं, तो क्या लगता है आप लोगों को कि poshan tracker ऐप या आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के साथ जो है शोषण नहीं कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है, क्योंकि आप लोग देख ही पा रहे हैं कि इतने सारे काम जो है वो करते हुए भी आप लोगों का जो मानदेय है वो नहीं बढ़ाया जा रहा है। और एक आंगनबाड़ी सेविका के लिए आंगनबाड़ी पे काम करना बहुत ही मुश्किल है। अगर उनके घर का कोई लड़का या सेविका का हस्बैंड अगर साथ ना हो तो आंगनबाड़ी का काम नहीं किया जा सकता है, ये बिल्कुल सच्चाई है, ठीक है। तो अब आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है कि इस प्रकार से अपडेट जो नए नए दिए जा रहे हैं, तो आप लोगों को एकजुट होकर इस poshan tracker ऐप के ख़िलाफ़ आपको आवाज़ उठानी चाहिए, ठीक है। नहीं तो आप लोगों को आगे चल के और भी बहुत सारे काम जो है वो दिए जाएंगे जिसको आप अकेले नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि इस प्रकार से जो अपडेट दिए जा रहे हैं इसके ख़िलाफ़ आप लोग आवाज़ उठाएं और जो नए नए अपडेट दिए जा रहे हैं, विभाग आप लोगों का शोषण कर रहा है, इस चीज़ों के बारे में कोई भी बात नहीं करता है, लेकिन आप लोगों को खुद से यहाँ पे जो है कि आप लोगों को आवाज़ उठानी चाहिए और आप लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आप लोगों को आगे चल के बहुत प्रॉब्लम होगी। मैं ये गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों के साथ शेयर किया जाए ताकि उनको इन चीज़ों के बारे में मालूम हो और वो इस प्रकार से जो चीज़ें हैं वो समझे कि आखिर आंगनबाड़ी सेविका बहनों का इतना शोषण क्यों किया जा रहा है, ठीक है।
मैं खुद समझ सकता हूँ आप लोगों का जो ये शोषण हो रहा है। मेरे घर पे भी जो मेरी माँ है वो सेविका है, जिनके साथ इस प्रकार से ये सारी चीज़ें की जा रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों के साथ जो poshan tracker ऐप है या फिर यूँ कहें विभाग जो है आप लोगों का शोषण कर रहा है, ठीक है। अभी आप लोग देख देख ही पा रहे होंगे कि poshan tracker ऐप में जो न्यू अपडेट दिया गया है, जैसे कि poshan tracker ऐप का जो 21.2 का न्यू अपडेट दिया गया है, जिसमें कि आप लोगों को लाभार्थियों का अब ekyc के लिए बोला जा रहा है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे ekyc जो करेंगे वो हर लाभार्थी का करेंगे, चाहे वो बच्चा हो या गर्भवती हो, धात्री हो, सभी का ekyc करना होगा। जैसे कि ekyc करने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा कि फ़ोन पे लाभार्थियों से ओटीपी मांगना होगा, जो कि बहुत ही मुश्किल काम होता है। आप लोग अभी फ़िलहाल देख ही पाए हैं किस प्रकार से लाभार्थियों का जो मोबाइल वेरिफिकेशन किया गया, जिसमें कि लाभार्थी के हर लाभार्थी के मोबाइल पे कॉल करके उनसे ओटीपी मांग के आप लोगों को मोबाइल वेरिफिकेशन करने में कितनी परेशानी हुई वो आप लोग खुद समझ सकते हैं। जैसे कि लाभार्थी के पास आप लोग कॉल करते होंगे तो लाभार्थी ओटीपी देने से भी मना कर देता होगा, या फिर जो लाभार्थी है वो यहाँ पे नहीं रह के बाहर कहीं रह रहा है, कॉल भी नहीं उठा पा रहा है। तो इन चीज़ों को देखते हुए आप लोगों को काफ़ी सारी दिक्कतें भी आती होंगी, ठीक है, और आई भी है ऐसे समस्या बहुत सारी सेविका बहनों के साथ हुई भी है। उसके बावजूद यहाँ पे जो लाभार्थी का ekyc है वो दिया गया है और यहाँ पे जो है बोला गया है कि लाभार्थियों का ekyc करना है, जबकि यहाँ पे आप लोग जो ekyc करने जाएंगे तो लाभार्थी के आधार कार्ड में जो नंबर जुड़ा होगा, अब लाभार्थी को बोलेंगे कि आप आधार कार्ड में जो नंबर जुड़ा है वो नंबर पे ओटीपी गया है, तो क्या वो नंबर चालू है या नहीं चालू है, ऐसी समस्याएं जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगी। और लाभार्थी ओटीपी देने से भी मना कर सकती है, क्योंकि बार-बार आप लाभार्थी के पास इतने सारे कामों के लिए फ़ोन करेंगे तो लाभार्थी भी परेशान होगी, सेविका भी परेशान होगी। तमाम तरह की जो बातें हैं इसमें देखने को मिल सकती है। और साथ ही साथ एक चीज़ और आप लोग देखेंगे कि जब आप लोग thr अपडेट करने जाएंगे तो उसमें भी कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं और कुछ ऐसे स्टेट हैं जहां पे लाइव फ़ोटो अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है। तो हो सकता है कि इसका जो प्रोसेस है वो सभी डिस्ट्रिक्ट और सभी स्टेट में भी आगे चल के लाया जाए, फेस रजिस्ट्रेशन करके जो लाइव फ़ोटो है वो poshan tracker ऐप पे अपलोड किया जाए। तो इस प्रकार की जो दिक्कतें हैं वो फिर आप लोगों को हो सकती है, ठीक हो सकता है आगे चल के आप लोगों के ऊपर भी ये सारे नियम जो है वो लागू किया जाए। और जैसे कि फैमिली सर्वे बोला गया था कि लाभार्थियों का फैमिली सर्वे करें, तो फैमिली सर्वे करते हुए भी काफ़ी सारी दिक्कतें आई थी। यानी कहने का मतलब है कि जो काम poshan tracker ऐप पे दिया जा रहा है वो लाभार्थी और सेविका दोनों परेशान हो जाती हैं, ठीक है। तो मेरा एक ही आप लोगों से सजेशन रहेगा कि आप लोग इस चीज़ों के बारे में समझें और इन चीज़ों पे काम करें कि किस प्रकार से poshan tracker ऐप पे काम किया जाए। आप लोग सेविका अपने में राय विचार करें, एकजुट बनाएं और कैसे काम करना है इन चीज़ों के बारे में सभी लोग मिल के काम करें तो जो है poshan tracker ऐप पे कुछ हो सकता है, ठीक है। मेरा ये कहना नहीं है, मैं आप लोगों को कोई भी चीज़ों के बारे में उकसा नहीं रहा हूँ, बल्कि जो चीज़ें सच्चाई है वही चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग इन चीज़ों को समझेंगी और जो चीज़ मैंने आप लोगों को बताया उन पर आप लोग विचार करेंगी। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को जितना हो सके आप अपने आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर करें ताकि उन भी जागरूक हो और इन चीज़ों पे ध्यान दें, ठीक है। फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही।
आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन करें कि poshan tracker ऐप से रिलेटेड जो भी जानकारियां हो आप तक सही सही पहुंचे और समय पे पहुंचे। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी बहनों का हमारे साथ इस चैनल पे इस वीडियो में जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।